एक right cooking oil हमारी डिश में flavors ही नहीं बलकि बहुत ही सारे nutrients भी provide करवाता है क्योंकि उसमें essential fatty acids present होते हैं जो हमारी body में fat soluble vitamins that is A, D, E और K को absorb करने में help करते हैं जैसे हमने अपनी last video में discuss भी किया था नहीं देखी तो उसे अभी जाकर देख लो इसमें हमने discuss किया था कि कौन-कौन से cooking oils में क्या-क्या चीजें present होती हैं और मैंने आपसे पूछा था कि आप कौन सा cooking oil use करते हो ताकि उसके बारे में detailed discuss हम आज की video में कर सकें और हमें मालूम है कि कोई भी ऐसा एक specific cooking oil नहीं है जो सारी dishes बनाने के लिए use किया जा सकता हो इसे लिए cooking method और cooking technique भी उतनी ही जादा important हो जाती है या फिर deep fry ही क्यों न कर रहे हो उस टाइम पर आपको कौन सा cooking oil use करना है हलो नमस्ते सशुकाल आदाप कैसे है आप सब I hope all of you are good welcome back again This is your dietitian Dr. Happy जब भी हम खाना बनाते हैं तो हमारे oil का उस temperature पर stable होना बहुत ही जादा जरूरी हो जाता है अब यह stability क्या चीज है मतलब हमारा oil उस temperature पर oxidize ना हो जब भी हम oil को गरम करने के लिए pan में डालते हैं तो वो हवा में present oxygen particle के साथ react करता है और धीरे धीरे toxin products को release करता है जो हमारे खाने में mix होते हैं और later on जाकर वही products हमारी body को side effect भी करते हैं इसलिए जो भी cooking method हम अपना रहे हैं उस time पर हमारे oil का उस temperature पर stable होना बहुत ही जादा जरूरी हो जाता है अब जैसा हमने पिछली वीडियो में discuss किया था अरे भाई अगर अभी तक नहीं देखी तो उसे जाकर देखो कि सभी oils में saturated fatty acids present होते हैं तो जब भी हमें deep fry करनी है तो उस time पर ऐसा oil चूज करना है जिसमें सबसे high amount में saturated fatty acids present हो क्योंकि जितने high amount में saturated fatty acids present होते हैं हमारा oil उतना ही heat stable होगा वो easily break down नहीं होगा और toxin product release नहीं होगा इसलिए deep fry करने के लिए आप mustard oil यूज कर सकते हैं coconut oil यूज कर सकते हैं groundnut oil यूज कर सकते हैं या फिर end में आप देशी घी भी यूज कर सकते हैं जो बहुत सारी sweet dish को बनाने के लिए यूज किया भी जाता है क्योंकि उसका smoking point, heat stability जो temperature है वो बहुत ही जादा high होता है अब बात करते हैं हम अगर हमें sauté करना है vegetables को तड़का लगाना है लेकिन उससे पहले आप मुझे एक चीज का answer comment section पर लिखकर जरूर बताना कि जब भी हम खाना बनाते हैं oil को पैन में डालते हैं तो हम oil के गरम होने के बाद ही उसमें food क्यों add करते हैं ठंडे oil में हम food add क्यों नहीं करते हैं अब चलिए फिर से चलते हैं वीडियो की तरफ की अब हमें तड़का लगाने के लिए sauté करने के लिए vegetables और दाल्स को कौन सा oil यूज करना चाहिए बहुत सारे लोग rice bran, sephalore या फिर sunflower oil को यूज करते हैं बट ये तीनों oils बहुत ही जादा rich होते हैं polyunsaturated fatty acids में और अगर किसी oil में polyunsaturated fatty acids high होते हैं तो वो उतने जादा heat stable नहीं होते क्योंकि उनके fatty acids break down होते हैं और ultimately toxins release करते हैं तो इसलिए अगर आप rice bran, olive oil, olive oil की बात करें तो उनमें monounsaturated fatty acids high होते हैं तो इसलिए तड़का लगाने के लिए भी हमें वही oils चाहिए जिसमें saturated, monounsaturated और polyunsaturated की ratio stable हो तो simple जिभाशा में बात करते हैं भई तड़का लगाने के लिए आप mustard oil यूज कर सकते हो olive oil यूज कर सकते हो rice bran oil यूज कर सकते हो sesame oil भी यूज कर सकते हो groundnut oil यूज कर सकते हो अब आपको इन में से किसी भी एक oil के उपर depend नहीं रहना है आपको हमेशा अपने oils को switch करना है एक हो अगर हमारे पास 12 महीने है तो आप ऐसे 3 oil चूज कर लीजिए जो आप switch कर सकते हो 3-3 महीने के बाद क्योंकि ऐसा कोई भी specific oil नहीं है जिसमें ratio exact हो only mustard oil ही एक ऐसा oil है जिसमें saturated, polyunsaturated और mono unsaturated fatty acid की ratio एकदम exact होती है और उसके साथी groundnut oil अकेला ऐसा है लेकिन groundnut oil से बहुत सारे लोगों को allergy होती है और यह diabetes भी करवा देता है कुछ लोगों में इसलिए हमारे पास जो बचता है वो mustard oil ही बचता है लेकिन हम mustard oil में एक compound present होता है that is rucic acid जो कहते हैं हमारे body में जाके toxins produce करवाता है heart में fat cells को deposit करवाने लग जाता है यह बात सही है लेकिन यह चीज तब ही होती है जब हम over consumption of mustard oil की करते हैं और हम mustard oil को अच्छी तरह से heat नहीं करते क्योंकि उसका smoking point temperature high होता है तो अगर हमें दाल सबसी भी भनानी है तो उसमें इसे अच्छी तरह से heat कर लेना चाहिए और मैंने बोला ही था कि आप इसमें किसी other oil को mix कर सकते हैं इसके rustic compound को decrease करने के लिए आप इसमें rice brand या फिर sesame oil 30% add कर सकते हैं और बहुत सारी latest researches और doctors ने भी यह चीज़ कही है कि जो लोग heart patient है या पर cardiovascular diseases है जिन लोगों को उनमें जो लोग mustard oil consume करते थे उनकी ratio कम है हाला कि जो लोग olive oil consume करते है उनकी ratio high है अब ऐसा क्यों है क्योंकि olive oil में monounsaturated fatty acid 70% से high होते हैं और FDA ने, FASI, ICMR ने यह चीज़ क्लियर कि है कि monounsaturated fatty acid के लिमर 70% तक ही होनी चाहिए उससे high नहीं होनी चाहिए तो जिसकी वज़े से हमारी body का system जो है अंदर से वो गडबड़ा जाता है अब बात करते हैं कि अगर आपको breakfast में eggs, pancakes, pasta या फिर कोई भी ऐसे छोटी सी चीला पूरा बनाना हो तो उस time पर आप rice bran oil use कर सकते हैं olive oil use कर सकते हैं आप sesame oil उस time पर use कर सकते हैं यह oils आपके लिए best option रहेंगे और Asian food के लिए sesame oil is the best option इसमें polyunsaturated fatty acid high होते हैं लेकिन yes यह आप कहेंगे normal temperature पर cook करने के लिए हमारे पास सही होता है अब बात करते हैं कि जो sunflower लोग क्योंकि sunflower oil भी बहुत ही जादा लोग use करते हैं तो sunflower oil भी उसका temperature बहुत जादा high हम लेकर जा सकते हैं लेकिन उसमें एक दिकत होती है कि बहुत सारे cases में sunflower oil type 2 diabetes cause करवा देता है वो एक ऐसा compound release करता है जिससे diabetes के patients हमें बहुत सारे देखने को मिलते हैं इसलिए sunflower oil को अगर आप avoid करें तो जादा better है उसकी जगे पे आप mustard oil को जरूर शिफ्ट कर सकते हैं और अब बात करते हैं कि अगर आपको joints में pain होता है तो उस time पर आपको काम सा oil लेना चाहिए उस time पर आप olive oil ले सकते हैं अगर आपको diabetes है, hypertension है तो उस time पर आप rice bran oil ले सकते हैं आप flaxseed oil लेकिन flaxseed oil का कभी भी आपको तड़का नहीं लगाना है अगर आपको उसका तड़का लगाना है तो उसे आपको किसी और oil में blend करना पड़ेगा अकेले का तड़का नहीं लगा सकते क्योंकि flaxseed oil cold pressed होते हैं और उनका temperature बहुत ही ज्यादा low होता है जो हमारे you can to say no cooking के लिए वो बना होता है इसलिए flaxseed oil का तड़का नहीं लगा सकते और अगर आप तड़का लगाएंगे तो आपको refined version चाहिए होगी उसकी और refined version में trans fatty acids आपको definitely मिलेंगे जो हमारी health के लिए again सही नहीं होते हैं और अब बात करते हैं sun drop और sephola gold oil के बारे में sun drop basically आपका sunflower oil होता है और sunflower oil आपका rich होता है vitamin E, A, vitamin B उसमें present होता है monounsaturated fatty acid और polyunsaturated fatty acid ratio की भी बहुत ही जादा अच्छी amount में इसमें present होती है लेकिन again यह high temperature पे तो stable होता ही है लेकिन यह बहुत सारे लोगों में दिक्कत करता है diabetes cause करवा देता है hypertension की दिक्कत होने लग जाती है क्योंकि यह arteries में ethereosichlorosis करवाने लग जाता है इसलिए it is best to avoid sunflower oil for deep frying no doubt it is the best option for deep frying लेकिन आप कभी कभार इसे use कर सकते हो आप इसे और mustard oil को deep frying के लिए switch कर सकते हो sunflower पे आप बहुत जादा dependent नहीं रह सकते और वहीं पर अगर हम सेफोला गोल्ड की बात करें सेफोला गोल्ड बहुत ही जादा बिखता है अगर हम इंडिया में देखे तो सेफोला गोल्ड basically is a blended oil जिसमें आपका 80% I think rice bran oil होता है refined rice bran oil और 20% उसमें आपका सेफलोर oil होता है 20% again वह भी refined ही होता है इसने तो इसलिए मैंने अपनी लास्ट वीडियो में भी आपको बताया था कि जब भी आपको कोई भी ऐसा एक देखो पर्टिकुलर oil नहीं है जो हमें सारे के सारे essential fatty acids provide करवा सके तो आप blending ज़रूर कर सकते हो लेकिन वह mixing oil आपको घर में खुद करनी है separate oils अपने kitchen shells पे आप रख सकते हैं जब आप खाना बनाए तो उस time पर आप mix कर सकते हैं market से आपको कोई भी blended oil नहीं लेना है और ये blended oil ही है और वो भी refined form में होता है तो इसका मतलब इसमें जो भी nutrients present होते हैं वो almost आप कहलो खतम ही हो जाते हैं क्योंकि बहुत high temperature पर इसे heat किया जाता है so again I recommend this is not a good option yes आप occasionally शाय दो तीन महीने में एक दो बार इसे use कर सकते हैं लेकिन regular basis पे आप इन oils को use नहीं कर सकते I hope guys this video may be beneficial for you and may add a little value in your life I'll meet you in the next video till then take care लेकिन उससे पहले इस video को like और जो question पूछा है उसका answer comment section पर लिख कर जरूर बताना और इस channel को भई जरूर सब्सक्राइब कर देरा बाबाई